अर्जुन और दालचीनी का काढ़ा स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी है दोस्तों। बहुत सारी बीमारियों को ये ठीक करने का काम करता है। अगर आप एक कप अर्जुन छाल और दालचीनी का काढ़ा सुबह खाली पेट पीना शुरू कर दें और लगभग सात दिन तक अगर आपको पी लें तो बहुत सारी बीमारियां, आपका कोलेस्ट्रॉल, आपका बीपी बढ़ता है या आपका बीपी कम रहता है, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, आपका वेट बढ़ते जा रहा है, वेट लॉस करना चाहते हैं और नसें अगर आपकी बंद हो गई हैं, बहुत सारी बीमारियां देखा गया है कि वो नसें बंद होने की वजह से होती हैं, आपकी खून का सर्कुलेशन कम हो जाता है जिससे बहुत सारी बीमारियां आ जाती हैं। तो इन दोनों को अगर मिक्स कर दिया जाए, अर्जुन और दालचीनी को, एक बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक रेमेडी बन जाती है दोस्तों, जो आपकी पूरी बॉडी के अंदर से बीमारियों को बाहर निकाल फेंकती है। तो चलिए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो को और जानेंगे कितनी क्वांटिटी में लेना है इसको, कब लेना है और किन बीमारियों के अंदर इसका नुकसान हो सकता है, डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला जो फायदा होता है दोस्तों वह है हार्ट के अंदर। हार्ट के अंदर जो बैड कोलेस्ट्रॉल आपका बढ़ जाता है, ज़्यादातर बीमारियां बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से हो जाती हैं, जिससे आपकी नसों के अंदर, खून की धमनियों के अंदर थक्का जम जाता है, ब्लॉकेज जम जाता है, जिसके बाद आपको हाई बीपी की समस्या हो जाती है, आपकी ब्लॉकेज हो सकती है, आपको वेरिकोज वेन हो सकती है, उसको दिल की नस बंद हो जाए तो हार्ट अटैक आ सकता है। इससे अर्जुन और दालचीनी का जब आप काढ़ा मिक्स करके पिएंगे इन दोनों हर्ब को, तो इससे क्या होगा, आपका बी एम आर इंक्रीज होगा। बेसिक मेटाबॉलिक रेट जब इंक्रीज होता है दोस्तों, तो आपकी नसों की ब्लॉकेज को शरीर खाकर हटाना शुरू कर देता है। वहाँ पे जो कोलेस्ट्रॉल जम गया था उसको शरीर खाकर बाहर निकाल फेंक देता है, ब्लॉकेज को दूर कर देता है। पर इसके अंदर एक ध्यान ये रखना है, इसकी क्वांटिटी अगर आपने ज़्यादा ले ली तो दोस्तों आपकी दिल की धड़कन बढ़ सकती है। या जिनकी दिल की धड़कन पहले से बढ़ रही है, बीपी उनका ठीक रहता था, तो उनको ये रेमेडी ट्राई नहीं करनी है। उनको मैं बताऊंगा कैसे इस रेमेडी को ट्राई करके आप साइड इफेक्ट से बच सकते हैं। बाकी इसको हाई बीपी के लिए और कोलेस्ट्रॉल के लिए रेगुलरली इस्तेमाल करना सकते हैं इसको। दूसरा इसको फ़ायदा मिलता है दोस्तों कैंसर के अंदर। अगर आप चाहते हैं कि आपको कैंसर हो ही ना, या कैंसर हो गया है, तो उसके अंदर इसका बहुत ही मिनिमम क्वांटिटी के अंदर अर्जुन और दालचीनी का काढ़ा आप पियेंगे तो आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपके पूरे शरीर के अंदर जो आपकी ओज है वो मर गई थी, उस ओज को ये जगाने का काम करता है। आपकी वाइटल फोर्स है बॉडी के अंदर दोबारा से जागृत होकर आप ठीक होकर एनर्जेटिक महसूस करते हैं। तीसरा जो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है दोस्तों वो है एंटी इन्फ्लामेटरी। देखा गया कि जोड़ों की जो बीमारियां हैं वो सूजन की वजह से ही शुरू हो सकती हैं। तो जैसे आपको गठिया हो जाए, रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया, ऑस्टियोआर्थराइटिस, आपके घुटने खराब हो गए थे, आपको जो नॉर्मल अर्थराइटिस है, ई एस आर बढ़ने के बाद है, या आपको डेंगू टाइफाइड के 10 साल बाद आपको अर्थराइटिस हो गया, उसके अंदर ये बहुत ज़्यादा काम करता है। तो इसका काढ़ा अगर आप एक कप सुबह शाम लेंगे तो आपकी सभी ये दर्द की समस्याएं जो हड्डियों से जुड़ी हुई हैं तो वो पहले ही दिन से ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। पर एक ध्यान रखना है, जिनका वेट बॉडी का पहले से ही बहुत ज़्यादा कम है, अपनी उम्र के और हाइट के हिसाब से बॉडी वेट उनका बहुत ज़्यादा कम है, उनको ये नुस्खा नहीं ट्राई करना है, उनका बॉडी वेट और ज़्यादा कम हो जाएगा, नुकसान हो सकता है। जिनका बॉडी वेट अपनी हाइट के हिसाब से एक फीट के हिसाब से 10 किलो आपका बॉडी वेट होना चाहिए। अगर 5 फीट आपकी हाइट है तो आपके अंदर 50 किलो मिनिमम वेट होना चाहिए, तभी इसको लें। इन सभी नुस्खों के अंदर नहीं तो नहीं लेना चाहिए, जो बातें आपको हर कोई डॉक्टर नहीं बताता है। ब्लड शुगर के अंदर इसका बहुत बढ़िया फायदा है। देखा गया कि पॉलीफिनॉल सीरम ग्लूकोज को ये बहुत ही बढ़िया तरीके से कम करता है, जिससे आपका इंसुलिन और ज़्यादा सिक्रीट होने लग जाता है, ब्लड शुगर कंट्रोल होने लग जाती है। तो डायबिटीज़ के अंदर ये शुगर को बहुत ही जल्दी कंट्रोल करता है और नसों के ऊपर जो असर हो गया था उसको ये ठीक करने का काम करता है। पांचवा जो बेनिफिट है इसका दोस्तों, इम्यूनिटी के लिए, जिनको बार बार जुकाम, खांसी, गला खराब और बुखार होकर होता रहता है उनका, तो लगातार ये 30 दिन इसको इस्तेमाल करें, थोड़ी क्वांटिटी में, मैं आपको बताऊंगा कितनी में, तो बहुत ही बढ़िया तरीके से वो ठीक होकर इन सभी दिक्कतों से आपको छुटकारा मिलेगा। छठवां जो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है दोस्तों, जो सर्कुलेशन का, जैसे मैंने आपको बताया था बहुत सारी बीमारियां, वेरिकोज वेन है, नसों के अंदर सूजन है, नसों के अंदर सुन्नापन है, ब्लॉकेज है, वो खून की जो वहाँ से गुजर नहीं पाता है, वहाँ से सर्कुलेशन कम हो जाती है, ब्लड फ्लो आपकी पूरे शरीर में खून पूरी तेजी से नहीं घूम पाता है ब्लॉकेज की वजह से, नसों के सुन्नापन की वजह से, उसको ये ठीक करता है। तो इसका काढ़ा आप दिन में एक बार भी ले लेंगे, आपका सर्कुलेशन ठीक होकर आप बीमारियों से मुक्त होना शुरू हो जाएंगे। और सातवां सबसे बड़ा फायदा, जिसके लिए आप लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, सर्जरी भी कराते हैं, बैरियाट्रिक सर्जरी कराते हैं कि आपका वेट लॉस हो जाए, अर्जुन और दालचीनी का जब आप काढ़ा बनाकर दोनों का मिक्स शुरू करते हैं, उससे क्या होता है, आपका बी एम आर इंक्रीज होगा। बी एम आर इंक्रीज होगा तो आपका शरीर है वो आपकी फालतू जमा की हुई मोटापे को, चर्बी को खुद ही खाना पिघलाना शुरू कर देता है। चाहे आपके पेट की चर्बी हो, चाहे आपके पूरा वेट आपकी बॉडी का ज़्यादा हो, तो ये रेगुलरली आप 30 दिन इस्तेमाल करेंगे, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। 3 महीने तक भी आप डॉक्टर की सलाह से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इसकी क्वांटिटी कितनी लेनी है। आपको हार्ट की कोई तकलीफ है, ब्लॉकेज है, कैंसर है, हड्डियों के अंदर दर्द है, शुगर है, आपको इम्यूनिटी है, या आपकी सर्कुलेशन जो खून का प्रवाह है आपकी बॉडी में घूम नहीं पा रहा है ब्लॉकेज की वजह से, नसों की कमजोरी हो गई थी, वेट लॉस आप करना चाहते हैं, तो इसके लिए सबसे पहला जो ध्यान रखने वाला बात है कि आपका बॉडी वेट जो मैंने बताया है हाइट के हिसाब से उतना होना चाहिए, उसके बिना आप इसको ना ही ट्राई करें तो सबसे बढ़िया है। दूसरा, अगर आपकी हार्ट की जो पाल्पिटेशन रहती है, आपकी दिल की धड़कन बढ़ जाती है थोड़ा सा डर से, या आपको कोई वाल्व की मेजर प्रॉब्लम है, आपको एओर्टिक रीगर्जिटेशन है, आपको मिट्रल वाल्व रीगर्जिटेशन है, या आपको कोई स्टेनोसिस है वाल्व की, तो उसके अंदर इसको बिना डॉक्टर की सलाह से ना लें, क्योंकि दिल की धड़कन बढ़ सकती है। डोज डॉक्टर से सेट करवाना बहुत जरूरी है। बाकी क्या करें, अगर ये सभी तकलीफें हैं तो आपको एक सिंपल सा मैं आपको टिप्स देता हूँ। हमेशा अर्जुन का जो छाल है काढ़ा बनाने के लिए आप एक गिलास लगभग 250 ग्राम पानी ले लें। उसके अंदर जो नॉर्मल डोज आयुर्वेदा के अंदर चलती है, अगर आपका वेट ठीक है या आपकी दिल की धड़कन नहीं बढ़ती है, तो चाहे आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, चाहे हाई बीपी की समस्या है, चाहे आपका मोटापा है, तो उन सभी के लिए आप आधा चम्मच ढाई सौ एम एल पानी के अंदर अर्जुन का पाउडर ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच का चौथा हिस्सा दालचीनी का पाउडर ऐड कर सकते हैं। इसको 10 से 15 मिनट उबाल दें। जब ये एक कप रह जाए तो सुबह उठकर खाली पेट इसको पीना चाहिए। अगर जो दो कंडीशन आपको बताई थी मैंने, वेट आपका बहुत ज़्यादा लो है या आपकी दिल की धड़कन पहले से ही तेज हो जाती है किसी न किसी वजह से, तो अर्जुन का पाउडर भी आप एक चम्मच का चौथा हिस्सा ही लें और दालचीनी बस एक चुटकी से ही शुरू करें। आप एक चुटकी दालचीनी से शुरू करें और एक चम्मच के चौथे हिस्से जो घर पे हम नॉर्मल चम्मच यूज करते हैं अर्जुन का पाउडर से यूज करें। अगर फिर भी आपको दिल की धड़कन या आपका वेट कम होता जाए तो इसको भी आप 2 से 3 चुटकी कर दें अर्जुन की छाल के पाउडर को भी। तो धीरे धीरे इसको बढ़ाते जाएं, जितनी डोज नॉर्मल मैंने बताई है इसको लें और 30 दिन तक लगातार लेते रहें। डोज इतनी ही रखें आप, जब नॉर्मल पे आ जाएं आधा चम्मच और 1/4 चम्मच, तो इससे आपको कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। नहीं तो ज़्यादातर लोग यूज तो कर लेते हैं कहीं से इंफॉर्मेशन लेकर, पर साइड इफेक्ट होने शुरू हो जाते हैं, उनको भी नहीं पता लगता, फिर वो छोड़ देते हैं, Acidity ज़्यादा बढ़ जाती है, दिमाग उनका सही तरीके से काम करना बंद कर देता है, या ब्लड शुगर या हाई बीपी उनका बहुत ज़्यादा लो होने लग जाता है। ऐसी बहुत सारे उनके अंदर असर देखने को मिल सकते हैं। तो इसको हमेशा सुबह खाली पेट पीना शुरू करें। अगर आपकी बॉडी इसको हजम कर रही है, डाइजेस्ट कर रही है इस नुस्खे को, तो रात को सोने से 2 घंटे पहले भी इसको ले सकते हैं आप, तो आपको बहुत ज़्यादा फायदे मिलेंगे। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है, इस नुस्खे के दौरान अगर आप इसका 100% रिजल्ट चाहते हैं तो खुराक में ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको 30 से 40% ही इसका बेनिफिट मिलेगा सभी लोगों को। जैसे कि आपको डाइट में फ्रूट ऐड करने हैं, क्रूसीफर वेजिटेबल्स ऐड करनी है, जो पत्तेदार सब्जियां होती हैं, जैसे फूल गोभी का सब्जी है, हरे मटर की सब्जी है, पालक साग मेथी का सब्जी है, टमाटर है, और ऐसे टिंडा है, तोरी है, पेठा है, ये सारी क्रूसीफर वेजिटेबल्स हैं। ऐसी हरी सब्जियों का सूप बनाकर आपने डेली ज़रूर पीना है। अगर आप चीनी या मिठाइयाँ खा रहे हैं तो ये नुस्खा आपके ऊपर ज़्यादा काम नहीं करेगा।
अगर आप योगा डेली नहीं करते हैं तब भी ये नुस्खा आपके ऊपर ज़्यादा काम नहीं करेगा। अगर आप बैठकर ही सारा कुछ करना चाहते हैं तब भी ये नुस्खा आपके अंदर काम नहीं करेगा, क्योंकि ये नुस्खा तो आपके खून के अंदर चला गया, पर उस नुस्खे को सारे शरीर के अंदर पहुंचाने का काम योगा करेगा। कौन सा योगा आप कर सकते हैं? तो कपाल भाती योगा इसके लिए बेस्ट है। इन दिनों के लिए लाइट एक्सरसाइज कपाल भाती से ही आपकी हो जाएगी, तो ये कर लेंगे, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों, और कोई भी साइड इफेक्ट आपको नहीं मिलेगा। तो होप है वीडियो कंप्लीट होगी, आपके सभी सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा। प्रेगनेंसी के दौरान ये नहीं ट्राई करना है, चाहे आपको कोई बता दें कि कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि कोई पता नहीं इसकी डोज कब किसके ऊपर कितना।